साथियों, आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। यहाँ पर हम लोग घटनाचक्र पब्लिकेशन के द्वारा जो दृष्टि 2023 नाम से करंट अफेयर की मैगजीन प्रकाशित की गई है, जिसमें 1 मई 2022 से लेकर 15 अप्रैल 2023 तक के करंट अफेयर को संकलित किया गया है, जो आपके आगामी परीक्षाओं यूपीपीसीएस, यूपीएससी और एमपीपीसीएस के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसको यहाँ पर हम लोग कवर कर रहे हैं और आज के वीडियो में हम लोग जो इसका अंतर्राष्ट्रीय प्रदेश वाला सेक्शन है, जिसको पांच पार्ट में कैटेगराइज किया गया है, तो इस वाले पोर्शन में हम लोग इस वीडियो में इसके तीन पोर्शन, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन, अंतर्राष्ट्रीय चुनाव एवं सत्ता परिवर्तन और अंतर्राष्ट्रीय आपदाएं, इन तीनों को इस वीडियो में कवर करेंगे। चलिए प्रारंभ करते हैं अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन से। तो इसमें पहला है कि voice of global south summit. तो 12 से 13 जनवरी 2023 के मध्य भारत द्वारा वॉइस ऑफ ग्लोबल साउथ शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। यह एक नई व अनूठी पहल है। यह पहल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास तथा सबका प्रयास विजन से प्रेरित है। इस सम्मेलन का उद्देश्य वैश्विक दक्षिण ग्लोबल साउथ के देशों को एक साथ लाना, जिससे वह एक साझा मंच पर अपने दृष्टिकोण एवं प्राथमिकताओं को साझा कर सकें। इस सम्मेलन का केंद्रीय विषय या थीम आवाज की एकता, उद्देश्य की एकता, इंग्लिश में कहें तो unity of voice unity of purpose था। यह सम्मेलन वर्चुअल प्रारूप में आयोजित किया गया। इसमें कुल 10 सत्र या सेशन शामिल थे। इन 10 सत्रों में उद्घाटन एवं समापन सत्र राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्राध्यक्ष या शासनाध्यक्ष स्तरीय था, जिसकी मेजबानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई। इसके अतिरिक्त जो 8 सत्र थे इसमें मंत्री स्तरीय सत्र भी आयोजित किए गए। इस सम्मेलन में वैश्विक दक्षिण के 125 देशों के नेताओं व मंत्रियों ने पार्टिसिपेट किया। इस सम्मेलन के समापन के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ घोषणाएं की, जिनमें शामिल है आरोग्य मैत्री, दूसरा है वैश्विक दक्षिण उत्कृष्टता केंद्र global south centre for excellence, तीसरा है वैश्विक दक्षिण विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी पहल global south science and technology initiative, चौथा है वैश्विक दक्षिण युवा राजनयिक मंच global south south young diplomats forum और पांचवा है वैश्विक दक्षिण छात्रवृत्ति ग्लोबल साउथ स्कॉलरशिप। आरोग्य मैत्री परियोजना के तहत भारत प्राकृतिक आपदाओं एवं मानवीय संकट से प्रभावित किसी भी विकासशील देश को आवश्यक चिकित्सीय आपूर्ति उपलब्ध कराएगा। अगला है संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता सम्मेलन कॉप 15 के बारे में बात करें तो 7 से 19 दिसंबर 2022 के मध्य जैव विविधता पर अभिसमय के पक्षकारों के सम्मेलन की 15वीं साधारण बैठक का दूसरा चरण आयोजित किया गया। इस सम्मेलन का दूसरे चरण का आयोजन जो है कनाडा के मॉन्ट्रियल में किया गया। ध्यातव्य के सम्मेलन का पहला चरण चीन की मेजबानी में 11 से 15 अक्टूबर 2021 के मध्य वर्चुअल माध्यम से किया गया था। कॉप 15 के साथ ही कॉप कॉप मॉप 10 अर्थात tenth meeting of conference of the parties serving as the meeting of the parties of the Cartagena protocol on biosafety तथा N P M O four M O P four means fourth meeting of the conference of the parties serving as the meeting of the parties to the Nagoya protocol का भी आयोजन किया गया। दिसंबर 2022 में संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में आयोजित कॉप 15 की अध्यक्षता चीन ने की। सम्मेलन में Kunming Montreal global biodiversity framework को अपनाया गया। जीबीएफ अर्थात ग्लोबल डाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के अंतर्गत चार उद्देश्यों, फोर गोल एंड ट्वेंटी थ्री लक्ष्य या टारगेट्स को शामिल किया गया है, जिन्हें वर्ष 2030 तक, कब तक? 2030 तक प्राप्त करना है। वर्ष 2030 तक जिन 23 लक्ष्यों को प्राप्त किया जाना है उनमें जो शामिल प्रमुख लक्ष्य उसमें है विश्व की कम से कम 30 प्रतिशत भूमि, अंतर्देशीय जल, तटीय क्षेत्रों और महासागरों का प्रभावी संरक्षण और प्रबंधन। दूसरा, खराब हुए स्थलीय अंतर्देशीय जल और तटीय एवं समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र के कम से कम 30 प्रतिशत की बहाली। अगला है कॉप फिफ्टीन के प्रतिनिधियों ने ग्लोबल जीबीएफ अर्थात ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क के भीतर लाभों के एक समान वितरण को सुनिश्चित करने के लिए एक बहुपक्षीय कोष मल्टीलैटरल फंड स्थापित करने पर सहमति व्यक्त की है। इस कोष को वर्ष 2024 में तुर्की में आयोजित होने वाले कॉप फिफ्टीन में अंतिम रूप दिया जाएगा। जैव विविधता अभिसमय के बारे में बात करें, जैविक जैविक विविधता पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय United Nation Convention on Biological Diversity को अनौपचारिक रूप से जैव विविधता अभिसमय के रूप में जाना जाता है। यह अभिसमय 29 दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे को लागू किया गया। CBD convention on biological diversity जैव विविधता के संरक्षण हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है। यह अपने हस्ताक्षर हस्ताक्षरकर्ताओं पर कानूनी रूप से बाध्यकारी है, लीगली बाइंडिंग है। सीबीडी का सचिवालय कनाडा के मॉन्ट्रियल में स्थित है। वर्तमान में एक सौ छियानवे देश सीबीडी के पक्षकार या पार्टीज हैं, जिनमें एक सौ अड़सठ देशों ने संधि पर हस्ताक्षर किया है। संयुक्त राज्य अमेरिका और वेटिकन सिटी सीबीडी के पक्षकार नहीं हैं। भारत 19 मई उन्नीस सौ चौरानवे से सीबीडी का एक पक्षकार है। आगे बात करते हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2022 के बारे में। तो पंद्रह पंद्रह सोलह नवंबर 2022 को जी ट्वेंटी देशों के राष्ट्राध्यक्षों या शासनाध्यक्षों का सत्रहवां शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ। इस शिखर सम्मेलन का आयोजन इंडोनेशिया के बाली में किया गया। कोविड नाइन्टीन महामारी के शुरू होने के बाद से वैश्विक नेताओं की पूर्ण भौतिक उपस्थिति वाला यह पहला जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन था। इंडोनेशिया की अध्यक्षता में आयोजित इस शिखर सम्मेलन की जो थीम थी या केंद्रीय विषय था वो था रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर। याद रखिएगा, थीम महत्वपूर्ण है। यह शिखर सम्मेलन तीन अंतर संबंध स्तंभों इंटरकनेक्टेड पिलर्स पर केंद्रित रहा है। पहला वैश्विक स्वास्थ्य अवसंरचना, ग्लोबल हेल्थ आर्किटेक्चर, तीसरा दूसरा है सतत ऊर्जा संक्रमण, सस्टेनेबल एनर्जी ट्रांजिशन, तीसरा है डिजिटल रूपांतरण, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। सत्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत का प्रतिनिधित्व किया और इस सम्मेलन में भारत के जी ट्वेंटी शेरपा अमिताभ कांत थे। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन से इतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बाली में बाली इंडोनेशिया में अन्य जी ट्वेंटी नेताओं के साथ तमन हुतान राय गुराह राय मैंग्रोव वनों का दौरा किया एवं मैंग्रोव पौधे वहाँ वहाँ पे लगाए। देखिए, भारत इंडोनेशिया भारत जो है इंडोनेशिया की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के तहत मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट में शामिल हो गया है। उल्लेखनीय कि mangrove alliance for climate Indonesia एवं संयुक्त अरब अमीरात की एक संयुक्त पहल है।
ज्ञातव्य है कि मैंग्रोव अलायंस फॉर क्लाइमेट को नवंबर 2022 में मिस्र में आयोजित सत्ताईसवें संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन अर्थात U N F triple C COP twenty seven के दौरान लॉन्च किया गया था। एक दिसंबर 2022 को भारत ने इंडोनेशिया से जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ग्रहण की। भारत एक दिसंबर 2022 से लेकर 30 नवंबर 2023 तक का जी ट्वेंटी की अध्यक्षता करेगा, मतलब जो अट्ठारहवां जो सम्मेलन होगा उसकी अध्यक्षता भारत करेगा। अट्ठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के बारे में बात करें तो 9 से 10 सितंबर 2023 को अट्ठारहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली भारत में किया जाएगा। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी एक कुटुंब एक भविष्य, one earth one family one future के केंद्रीय विषय पर आधारित है। यह विषय महाउपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी का लोगो भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफेद, हरा तथा नीला से प्रेरित है। आगे चलते हैं इसमें देखिए, इस लोगो में भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल के साथ पृथ्वी को दर्शाया गया है, जो चुनौतियों के बीच विकास को प्रदर्शित करता है। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता अमृतकाल की शुरुआत का भी प्रतीक है। ध्यातव्य है कि पंद्रह अगस्त दो हज़ार बाईस को भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ से लेकर के स्वतंत्रता की सौवीं वर्षगांठ तक की 25 वर्षीय अवधि को अमृतकाल की संज्ञा दी गई है। जी ट्वेंटी लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में भारत लिखा गया है। भारत की अध्यक्षता में आयोजित होने वाले जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हेतु विशेष आमंत्रित अतिथि, अतिथि देशों में बांग्लादेश, मिस्र, Mauritius, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain तथा यूएई संयुक्त अरब अमीरात शामिल हैं। भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन एवं उससे संबद्ध बैठकों का आयोजन केवल दिल्ली, नई दिल्ली तक ही सीमित नहीं है। भारत के 50 से अधिक शहरों में जी ट्वेंटी की 200 से अधिक बैठकें आयोजित की जाएंगी। उत्तर प्रदेश के लखनऊ, वाराणसी, आगरा तथा ग्रेटर नोएडा, चार राज्य याद रखिए, चार जिले याद रखिएगा उत्तर प्रदेश के, लखनऊ, वाराणसी, आगरा, ग्रेटर नोएडा में भी जी ट्वेंटी संबंधित बैठकों का आयोजन प्रस्तावित है। 11 से 12 फरवरी 2023 को जी ट्वेंटी सशक्तिकरण की पहली बैठक का आयोजन आगरा में किया गया। भारत की जी ट्वेंटी की अध्यक्षता में digital economic economy working group की प्रथम बैठक 13 से 15 फरवरी 2023 को लखनऊ में आयोजित की गई। इसके अतिरिक्त कुछ चीज़ों को और याद रखिएगा। उल्लेखनीय कि भारत वर्तमान में जी ट्वेंटी ट्रोइका का हिस्सा है। ट्रोइका में क्या होता है कि तीन देश शामिल होते हैं, एक जिसके पास अध्यक्षता होती है, एक जो पिछला वाला समिट की अध्यक्षता कर चुका है और जो अगला की अध्यक्षता करेगा। तो इस हिसाब से देखिए इसमें आपका इंडोनेशिया, भारत एवं ब्राजील, तो इंडोनेशिया कर चुका है, पहला कर चुका है 2022 में, जो वर्तमान में कर रहा है भारत है 2023 में, और जो अगला होगा 2024 में वो ब्राजील करेगा। तो ये ट्राइकोमा में ये तीन देश शामिल रहेंगे। यह प्रथम अवसर है जब जी ट्वेंटी ट्रॉइका में तीन विकासशील और उभरती अर्थव्यवस्थाएं शामिल हैं। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन ब्राजील में तथा 2025 में दक्षिण अफ्रीका में प्रस्तावित है। जी ट्वेंटी के बारे में बात करें, जी ट्वेंटी है क्या? G twenty group of twenty अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक एवं वित्तीय व्यवस्था संबंधित मामलों पर सहयोग एवं परामर्श का एक महत्वपूर्ण अनौपचारिक मंच है। जी ट्वेंटी की स्थापना एशियाई वित्तीय संकट के बाद वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में हुई थी। इसमें 19 देश और एक यूरोपीय संघ शामिल है, मतलब कुल 20 हो गए। इसमें शामिल जो 19 सदस्य देश हैं वो कौन-कौन से हैं देखिए, Argentina, Australia, Brazil, Canada, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूके तथा संयुक्त राज्य अमेरिका। तो ये इसमें शामिल हैं। जी ट्वेंटी समूह के सभी सदस्य समग्र रूप से वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद, जो वैश्विक जीडीपी है, के लगभग 85 प्रतिशत का वैश्विक व्यापार के लगभग 75 प्रतिशत का तथा विश्व के लगभग दो तिहाई जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं। आगे चलते हैं। G twenty digital innovation alliance के बारे में बात करें तो जी ट्वेंटी दिसंबर, सॉरी, अट्ठाईस दिसंबर 2022 को केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के हिस्से के रूप में G twenty digital innovation alliance launch किया। G twenty digital innovation alliance का उद्देश्य जी ट्वेंटी देशों के साथ साथ आमंत्रित गैर सदस्य राष्ट्रों से स्टार्टअप्स द्वारा विकसित नवीन और प्रभावशाली डिजिटल तकनीकों को पहचानना, मान्यता देना और उन्हें अपनाने में सक्षम बनाना है। G twenty digital innovation alliance शिखर सम्मेलन का आयोजन अगस्त 2023 में बेंगलुरु में प्रस्तावित है। अगला है संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2022 के बारे में। तो देखिए U N F triple C के पक्षकारों के सम्मेलन का सत्ताईसवां सत्र कॉप ट्वेंटी सेवन छः से बीस नवंबर 2022 के मध्य मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित किया गया। कॉप ट्वेंटी सिक्स का आयोजन जो है वर्ष 2021 में यूके के यूनाइटेड किंगडम के ग्लासगो में किया गया था। कॉप ट्वेंटी सेवन में भारत ने लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट की विषय वस्तु पर एक पवेलियन स्थापित किया था। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिशन लाइफ को लॉन्च किया था। उल्लेखनीय कि नवंबर 2021 में कॉप 26 में प्रधानमंत्री ने लाइफ की अवधारणा प्रस्तुत की थी। वस्तुतः मिशन लाइफ भारत के नेतृत्व में एक वैश्विक जन आंदोलन है जो पर्यावरण की सुरक्षा के लिए व्यक्तिगत एवं सामूहिक कार्रवाई को प्रेरित करेगा। उल्लेखनीय कि मिशन लाइफ की अवधि 2022 से 2028 से, अवधि याद रखिएगा 2022 से 2028 से यह मिशन व्यक्तियों एवं समुदायों को एक ऐसी जीवन स्तर को अपनाने हेतु प्रेरित करेगा जो प्रकृति के अनुकूल हो और उसे नुकसान न पहुंचाए। ऐसे जीवन स्तर को अपनाने वाले लोगों को प्रो प्लेनेट पीपुल के रूप में मान्यता दी जाएगी। कॉप ट्वेंटी सेवन के समापन पर शर्म अल शेख कार्यान्वयन योजना को अंगीकृत किया गया है, शर्म अल शेख कार्यान्वयन योजना को। कॉप ट्वेंटी सेवन के दौरान क्षति एवं नुकसान, लॉस एंड डैमेज से निपटने हेतु एक कोष या फंड की स्थापना का ऐतिहासिक निर्णय लिया गया है। यह कोष जलवायु संबंधी आपदाओं से सर्वाधिक प्रभावित सुभेद देशों, वल्नरेबल कंट्रीज को क्षति एवं नुकसान की भरपाई हेतु धन उपलब्ध कराएगा। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस द्वारा 3.1 बिलियन डॉलर की एक योजना की घोषणा की गई जो अगले पाँच वर्षों के अंदर पूर्व चेतावनियों, पूर्व चेतावनी प्रणालियों, अर्ली वार्निंग सिस्टम द्वारा पृथ्वी पर सभी की सुरक्षा सुनिश्चित करेगी। इस सम्मेलन के 27 वर्षों के इतिहास में पहली बार कृषि की विषय वस्तु पर एक पूरा दिन समर्पित किया गया। इस सम्मेलन के दौरान सतत रूपांतरण हेतु खाद्य एवं कृषि, food and agriculture for sustainable transformation नामक पहल को लॉन्च किया गया। यह पहल वर्ष 2030 तक कृषि एवं खाद्य प्रणालियों को रूपांतरित करने के लिए जलवायु वित्त, क्लाइमेट फाइनेंस की मात्रा एवं गुणवत्ता में सुधार पर केंद्रित है। उल्लेखनीय कि कॉप ट्वेंटी एट का आयोजन, जो अगला आयोजन होगा वो 30 नवंबर 30 नवंबर से 12 दिसंबर 2023 के मध्य संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात यूएई के दुबई में होगा। अगला है बाईसवां एससीओ शिखर सम्मेलन के बारे में। तो 16 सितंबर 2022 को शंघाई सहयोग संगठन के राष्ट्राध्यक्षों की परिषद की बाईसवीं बैठक जो है उज्बेकिस्तान के समरकंद, उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित की गई। इस शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। सम्मेलन के उपरांत समरकंद घोषणा पत्र जारी किया गया। सम्मेलन के दौरान ईरान को एससीओ के स्थायी सदस्य का दर्जा प्रदान करने हेतु प्रतिबद्धता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। साथ ही बेलारूस को एससीओ के सदस्य का दर्जा प्रदान करने की प्रक्रिया को आरंभ करने का निर्णय भी लिया गया है। मालदीव को शंघाई सहयोग संगठन के संवाद भागीदार डायलॉग पार्टनर का दर्जा प्रदान करने का निर्णय भी लिया गया है। बहरीन, कुवैत एवं यूएई संयुक्त अरब अमीरात तथा म्यांमार को भी एससीओ से एससीओ के संवाद भागीदार का दर्जा प्रदान करने का निर्णय लिया गया है। बहरीन, कुवैत, यूएई तथा म्यांमार को संवाद भागीदार का, जबकि मालदीव को दिए दर्जा दिया जा चुका है। मिस्र, सऊदी अरब तथा कतर को एससीओ संवाद भागीदार का दर्जा प्राप्त प्रदान करने हेतु ज्ञापन भी हस्ताक्षरित हुए हैं, मिस्र, सऊदी अरब तथा कतर को। अगला है इसी पॉइंट है संघ, शंघाई सहयोग संगठन के सचिवालय तथा यूनेस्को के मध्य वर्ष 2023 से 27 की अवधि हेतु ज्ञापन भी हस्ताक्षरित हुए हैं। भारत का वाराणसी को वर्ष 2022-23 में शंघाई सहयोग संगठन की पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी के रूप में घोषित करने का निर्णय लिया गया है। महत्वपूर्ण याद रखिएगा, एससीओ की पर्यटन एवं सांस्कृतिक राजधानी नामित होने वाला वाराणसी जो है पहला शहर है। वाराणसी को यह दर्जा प्रदान किए जाने के फलस्वरूप भारत और एससीओ के सदस्य देशों के बीच पर्यटन और सांस्कृतिक एवं मानवीय आदान प्रदान को बढ़ावा मिलेगा। वर्तमान में भारत एससीओ सदस्यों, एससीओ राष्ट्राध्यक्षों की परिषद का अध्यक्ष है। यह प्रथम अवसर है जब भारत एससीओ का अध्यक्ष बना है। भारत सितंबर 2022 से अगले एक वर्ष की अवधि के लिए एससीओ का अध्यक्ष है। मतलब जो नेक्स्ट बैठक होगी वो भारत में होगी। भारत द्वारा एससीओ की अध्यक्षता का केंद्रीय विषय या theme towards a secure SCO है। यहाँ सिक्योर का पूर्ण रूप क्या है? S for security for citizens, E stand for economic development, C stand for connectivity in the region, U stand for unity and R stand for respect for sovereignty and territorial integrity and E stand for environment protection. उल्लेखनीय है कि तेईसवें शिखर एससीओ शिखर सम्मेलन का आयोजन वर्ष 2023 में भारत में प्रस्तावित है। ज्ञातव्य है कि भारत की मेजबानी में 17 से 18 मार्च 2023 को वाराणसी में एससीओ पर्यटन मंत्रियों की बैठक का आयोजन हुआ। अब हम लोग बात कर लेते हैं एससीओ के बारे में। तो शंघाई सहयोग संगठन एससीओ एक आठ सदस्यीय बहुपक्षीय संगठन है। इसकी स्थापना 15 जून 2021 को शंघाई चीन में हुई थी। एससीओ के आठ सदस्य राष्ट्र जो हैं चीन, भारत, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, रूस, पाकिस्तान, तजाकिस्तान तथा उज्बेकिस्तान है। यहाँ ध्यान रखिएगा, तुर्कमेनिस्तान का नाम स्पेशल याद रखिएगा कि तुर्कमेनिस्तान इसका सदस्य नहीं है। पूर्ण सदस्यता ग्रहण करने के इच्छुक एससीओ के चार पर्यवेक्षक राष्ट्र अफगानिस्तान, बेलारूस, ईरान तथा मंगोलिया हैं।
एससीओ के छह संवाद भागीदार dialogue partner Armenia, Azerbaijan, Cambodia, Nepal, Sri Lanka तथा तुर्की हैं। भारत को वर्ष 2005 में एससीओ का पर्यवेक्षक का दर्जा प्रदान किया गया था, जबकि 2017 में कजाकिस्तान के अस्ताना में आयोजित एससीओ शिखर सम्मेलन में इसे पूर्ण सदस्य का दर्जा प्रदान किया गया। इसके साथ पाकिस्तान को भी पूर्ण सदस्य का दर्जा दिया गया था। पहला आई टू यू टू शिखर सम्मेलन तो 14 जुलाई 2022 को आई टू you to समूह के राष्ट्र शासनाध्यक्षों का पहला शिखर सम्मेलन आभासी माध्यम से आयोजित किया गया। इस शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अतिरिक्त इजराइल के तत्कालीन प्रधानमंत्री या यायर लापिड, यूएई के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहान और यूएसए के राष्ट्रपति जो बाइडन शामिल हुए। तो इसमें चार देश शामिल हैं, ध्यान रखिएगा, इंडिया, इजराइल, यूएई और अमेरिका। प्रथम आई टू you to शिखर सम्मेलन खाद्य सुरक्षा संकट तथा स्वच्छ ऊर्जा पर केंद्रित रहा है। भारत के संदर्भ में दो प्रमुख संयुक्त परियोजनाओं की घोषणा की गई। पहला, भारत में एकीकृत खाद्य पार्कों की श्रृंखला series of integrated food park and across India. Second, hybrid नवी हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना। यूएई ने भारत में एकीकृत खाद्य पार्कों की श्रृंखला विकसित करने हेतु तो भारत में दो बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश करने की घोषणा की है। विदित हो कि यूएई वर्ष 2023 में UNESCO sorry U N F triple C COP twenty eight का मेजबान देश है। आई टू you to समूह ने गुजरात के द्वारका में हाइब्रिड नवीकरणीय ऊर्जा परियोजना का समर्थन करने की घोषणा की है। इस परियोजना में 300 मेगावाट पवन और सौर क्षमता विंड एंड सोलर कैपेसिटी शामिल है। इस अक्षय ऊर्जा परियोजना हेतु अमेरिकी ट्रेड एंड डेवलपमेंट एजेंसी ने पहले ही व्यवहार्यता अध्ययन के लिए लगभग 330 मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्त पोषण किया है। यह परियोजना भारत के वर्ष 2030 तक 500 गीगावाट गैर जीवाश्म ईंधन क्षमता प्राप्त करने के लक्ष्य में योगदान देगी। आई टू you to समूह के बारे में बात करें तो आई टू you to समूह में चार देश शामिल हैं। यहाँ आई टू से मतलब है अभिप्राय भारत और इसराइल है और you to से अभिप्राय है संयुक्त राज्य अमेरिका और संयुक्त अरब अमीरात। अट्ठारह अक्टूबर 2021 को आयोजित उपर्युक्त चार देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक के दौरान इस समूह की परिकल्पना की गई थी। चूँकि आई टू you to समूह पश्चिम एशिया व दक्षिण एशिया, पश्चिम एशिया व दक्षिण एशिया को अमेरिका से जोड़ता है, अतः इस समूह में शामिल प्रत्येक देश एक दूसरे से लाभान्वित होंगे। अड़तालीसवां जी सेवन शिखर सम्मेलन के बारे में बात करें तो 26 से 28 जून 26 से 28 जून, ये जून का करंट अफेयर है, बहुत ज़्यादा पूछने के इसके चांसेस बहुत कम ही रहेंगे, ठीक है। हमें करंट अफेयर जो है मैक्सिमम सितंबर तक ही कवर करना चाहिए, पर एक बार थोड़ा सा इसको भी देख लेते हैं। छब्बीस अट्ठाईस जून 2022 के मध्य अड़तालीसवें जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन संपन्न हुआ। ये सम्मेलन कहाँ पे हुआ? तो जर्मनी की अध्यक्षता में हुआ। जर्मनी की अध्यक्षता में जर्मनी के श्लास एल्माउ बेवेरियन आल्पस में संपन्न हुआ। वर्ष 2022 में यह सातवां अवसर था जब जर्मनी में जी सेवन शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ। इससे पहले छः बार और हो चुका है, सन याद करने की कोई जरूरत नहीं है। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 में जी सेवन सदस्यों, जी सेवन में कौन कौन है? Germany, France, UK, Italy, Japan, Canada, America तथा यूरोपीय संघ के नेताओं ने पार्टिसिपेट किया।
इसके अतिरिक्त जर्मनी द्वारा आमंत्रित देशों में कौन थे? अर्जेंटीना, भारत, इंडोनेशिया, सेनेगल, दक्षिण अफ्रीका, यूक्रेन, छह देश आपके आमंत्रित थे, ने भागीदार देशों के रूप में पार्टिसिपेट किया। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 में भारत का प्रतिनिधित्व प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। उल्लेखनीय कि जर्मनी द्वारा जी सेवन की अध्यक्षता progress towards an equitable world के विषय पर के, केंद्रीय विषय पर आधारित थी। जी सेवन शिखर सम्मेलन 2022 के दौरान जलवायु संकट की वैश्विक प्रतिक्रिया के रूप में खुला एवं सहयोगी क्लाइमेट क्लब स्थापित करने पर सहमत बने। उल्लेखनीय है कि जी सेवन देशों द्वारा विश्व बैंक के सहयोग से मई 2022 में खाद्य संकट की प्रतिक्रिया स्वरूप global alliance for food security की स्थापना की थी। देखिए, एक जनवरी 2023 को जापान तेईस से जापान जी सेवन का अध्यक्ष होगा और उनचासवां जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 जापान के हिरोशिमा में 19 से 21 मई 2023 के मध्य आयोजित होगा। आगे अंतर्राष्ट्रीय निर्वाचन के बारे में बात करते हैं तो देखिए, नेपाल राष्ट्रपति चुनाव 2023, 13 मार्च 2023 को नेपाली कांग्रेस पार्टी के रामचंद्र पैडोल ने नेपाल के राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया है, शपथ ली है। 2008 में नेपाल के गणतंत्र बनने के बाद वह देश के तीसरे राष्ट्रपति बने। इन्होंने विद्या देवी भंडारी का स्थान लिया है। 9 मार्च कितने मतदान प्राप्त, मत प्राप्त हुए छोड़ दीजिए। देखिए, 17 मार्च 2023 को जनता समाज समाजवादी पार्टी के नेता राम सहाय प्रसाद यादव नेपाल के उपराष्ट्रपति चुने गए हैं। वियतनाम राष्ट्रपति चुनाव 2023 के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो चुनाव हुआ है, इस चुनाव में वो बैन थुयोंग वियतनाम के नए राष्ट्रपति चुने गए। इन्होंने गुमेन जुआन फुक का स्थान लिया है। शी जिनपिंग पुनः राष्ट्रपति बने हैं चीन के। तो मार्च 2023 में शी जिनपिंग तीसरी बार चीन के राष्ट्रपति बने हैं। शी जिनपिंग माओ जेडांग के बाद चीन के तीसरे, चीन के सबसे ताकतवर राष्ट्रपति हैं। शी जिनपिंग का यह कार्यकाल पाँच वर्षों का होगा। नाइजीरियाई, नाइजीरिया राष्ट्रपति चुनाव 2023, 25 फरवरी 2023 को नाइजीरिया में राष्ट्रपति चुनाव हुआ। इस चुनाव के बाद चुनाव में अहमद अदे कुनले टिनुबू जो है, इन्होंने 36.6 प्रतिशत मत के साथ जो है विजय प्राप्त की है। इनका नाम है चुनाव में बोला अहमद, पूरा नाम है बोला अहमद अदे कुनले टिनुबू। तो इन्होंने जो है 29 मई 2023 को, मतलब 29 मई को ये पदभार ग्रहण करेंगे। वर्तमान में मोहम्मद बुहारी नाइजीरिया के राष्ट्रपति हैं। आगे चलते हैं, इक्वेटोरियल गिनी के प्रधानमंत्री, तो एक मई, एक फरवरी 2023 को मैनुला रोका बोटे इक्वेटोरियल गिनी की प्रधानमंत्री नियुक्त हुई हैं। मैनुला रोका बोटे इक्वेटोरियल गिनी की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। बांग्लादेश राष्ट्रपति चुनाव फरवरी 2023 में मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू बांग्लादेश के नए राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। वे बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति होंगे। और इन्होंने जो है अब्दुल हमीद अब्दुल हमीद का स्थान ग्रहण किया है। साइप्रस राष्ट्रपति चुनाव 2023, तो यहाँ पे फरवरी 2023 में राष्ट्रपति चुनाव संपन्न हुआ। इसमें निर्दलीय प्रत्याशी निकोस क्रिस्टो डोलाइडस ने 51.97% मतों के साथ साइप्रस के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। इन्होंने निकोस एनास्तासियादेस का स्थान ग्रहण किया है। चेक गणराज्य राष्ट्रपति चुनाव 2023, 28 जनवरी 2023 को चेक गणराज्य के राष्ट्रपति का चुनाव हुआ। इस चुनाव में नाटो सैन्य समिति के पूर्व अध्यक्ष पेट्रा पावेल विजयी हुए हैं और पेट्रा पावेल ने जो है मिलोश जेमन जेमन का स्थान ग्रहण किया है राष्ट्रपति के रूप में। न्यूजीलैंड के नए प्रधानमंत्री, देखिए 25 जनवरी 2023 को क्रिस हिपकिंस ने न्यूजीलैंड के इकतालीसवें प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है। चूँकि तत् इसके पूर्व की जो प्रधानमंत्री थी जेसिंडा आर्डन ने, जेसिंडा जोशिंडा आर्डन ने अपने पद से त्यागपत्र दिया था, उसके बाद ये यहाँ के प्रधानमंत्री हुए हैं। आगे बढ़ते हैं नेपाल के प्रधानमंत्री। 26 दिसंबर 2022 को पुष्प कमल दहल प्रचंड ने नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की। वह इस पद पर उन्होंने शेर बहादुर देउबा का स्थान ग्रहण किया है। और पुष्प कमल दहल प्रचंड जो है सीपीएन माओवादी दल के नेता एवं अध्यक्ष रहे हैं। इससे पूर्व वह 2008 से 9 फिर 16 से 17 तक नेपाल के प्रधानमंत्री रहे हैं। आयरलैंड आयरलैंड प्रधानमंत्री चुनाव 2022, 17 दिसंबर 2022 को आयरलैंड की संसद के निचले सदन के लिए वर्डकर को प्रधानमंत्री चुना गया है। वर्डकर का प्रधानमंत्री के तौर पर दूसरा कार्यकाल रहा है। ध्यान दीजिएगा कि लियो वर्डकर भारतीय मूल महाराष्ट्र के रहे हैं। पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति महत्वपूर्ण हो जाता है, तो डीना बोलुआर्टे, डीना बोलुआर्टे पेरू की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। इससे पूर्व वह देश की फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट के रूप में कार्यरत थीं। इस पद पर इन्होंने पेड्रो कैस्टिला का स्थान ग्रहण किया है। फिजी आम चुनाव 2022, यहाँ पर जो आम चुनाव हुए हैं इसमें पीपुल्स अलायंस पार्टी के नेता शिति बेनी राबुका ने प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण किया है। इन्होंने फ्रैंक बेनीमारा बेनीमारामा का स्थान लिया है। मलेशिया आम चुनाव 2022, तो देखिए अनवर इब्राहिम ने मलेशिया के दसवें प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया। इन्होंने इस्माइल साबरी याकूब का स्थान ग्रहण किया है। आगे बढ़ते हैं, स्लोवानिया राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो नताशा पिर्क मुशर स्लोवानिया की प्रथम महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं। इन्होंने जो है पोस्ट पहोर का स्थान ग्रहण किया है। आगे चलते हैं, डेनमार्क आम चुनाव 2022, तो देखिए यहाँ पे जो आम चुनाव हुआ है उसमें सोशल डेमोक्रेट्स पार्टी विजयी रही है और इसके नेता मेटे फेडरिक्सेन ने प्रधानमंत्री का पदभार ग्रहण किया है। इनका प्रधानमंत्री के तौर पर दूसरा कार्यकाल है। इससे पूर्व यह 2019 में प्रधानमंत्री बने थे। मेटे फेडरिक्सेन डेनमार्क की दूसरी महिला और सबसे युवा प्रधान महिला प्रधानमंत्री हैं। इजराइल विधायी चुनाव 2022, तो नवंबर 2022 में इजराइल में 120 सदस्य वाले नेसेट जो यहाँ की विधायिका है उसमें चुनाव संपन्न हुआ। तो इसमें बेंजामिन नेतन्याहू की लिकुड पार्टी को सर्वाधिक बत्तीस सीटें मिली।
और फिर बेंजामिन नेतन्याहू ने इजराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया। इन्होंने यायर लेपिड का स्थान ग्रहण किया है। इससे पूर्व जो है उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे से निन्यानवे, फिर 2009 से 2021 तक ये इजराइल के प्रधानमंत्री थे। ऋषि सुनक ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री। तो 25 अक्टूबर 2022 को कंजर्वेटिव पार्टी के नेता, ध्यान रखिए किस पार्टी के हैं, ये महत्वपूर्ण है, कंजर्वेटिव पार्टी के ऋषि सुनक ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया है। इस पद पर उन्होंने लिज ट्रस का स्थान लिया है। वह इस पद पर पहुंचने वाले भारतीय मूल के पहले ब्रिटिश व हिंदू प्रधानमंत्री हैं। ब्राजील आम चुनाव 2022, अक्टूबर 2022 में ब्राजील में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नेशनल कांग्रेस आदि के चुनाव संपन्न हुए, जिसमें Luiz Luiz Inacio Lula da Silva Brazil के नए राष्ट्रपति निर्वाचित हुए हैं। इस पद पर उन्होंने जायर बोल्सोनारो का स्थान ग्रहण किया है। इससे पूर्व भी वह 2003 से 2010 तक भी ब्राजील के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति रह चुके हैं। कोलंबिया राष्ट्रपति चुनाव 2022, तो अगस्त में यहाँ पे चुनाव हुआ और गुस्ताव पेट्रो ने राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया। कोलंबिया के राष्ट्रपति बनने वाले वे पहले वामपंथी नेता हैं। इन्होंने इवान ड्यूक का स्थान ग्रहण किया, डुक्यू का स्थान ग्रहण किया है। अब कुछ अंतर्राष्ट्रीय आपदाओं के बारे में बात कर लेते हैं। तो माउंट मेरापी ज्वालामुखी, तो 11 मार्च 2023 को इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर यह ज्वालामुखी प्रस्फुटित हुआ। ध्यान रखिएगा माउंट मेरापी ज्वालामुखी कहाँ पे, इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर। यह इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है जो प्रशांत महासागर के रिंग ऑफ फायर में अवस्थित है। यह जो है बेसाल्ट चट्टानों से निर्मित है। इसकी ऊंचाई 2911 है। चक्रवात फ्रेडी, तो 21 फरवरी 2023 को उष्णकटिबंधीय चक्रवात फ्रेडी ने पहली बार मेडागास्कर अफ्रीका तट पर लैंडफॉल किया। इस चक्रवात का प्रभाव Mozambique, Zimbabwe, Malawi, Madagascar, Zambia तथा रीयूनियन द्वीप पर देखा गया। देखिए फ्रेडी चक्रवात ऑस्ट्रेलिया के तट पर विकसित हुआ तथा दक्षिण हिंद महासागर को पार करते हुए लगभग 8000 किलोमीटर की दूरी तय कर मेडागास्कर में लैंड लैंडफॉल होता है। यह अब तक के इतिहास में सर्वाधिक दिनों 34 दिनों तक रहने वाला चक्रवात रहा है। नासा के अनुसार इस चक्रवात ने इतिहास में किसी भी दक्षिण गोलार्ध के तूफान की तुलना में सबसे अधिक संचित चक्रवात ऊर्जा होने का रिकॉर्ड बनाया है। उल्लेखनीय है कि संचित चक्रवात ऊर्जा एसीई एक ऐसा सूचक है जो किसी चक्रवात के जीवनकाल के दौरान उससे संबद्ध पवन ऊर्जा की कुल मात्रा को मापता है। इस चक्रवात को बहुत गंभीर वेरी इंटेंस उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इस चक्रवात को 6 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलियाई मौसम विज्ञान ब्यूरो द्वारा फ्रेडी नाम दिया गया। चक्रवात गैब्रियल के बारे में बात करें तो 11 फरवरी 2023 को चक्रवात गैब्रियल न्यूजीलैंड में लैंडफॉल किया। प्रारंभ में यह एक उष्णकटिबंधीय चक्रवात था जो न्यूजीलैंड में उष्णकटिबंधीय तूफान के रूप में परिवर्तित हो गया। 8 फरवरी 2023 को ऑस्ट्रेलियाई मौसम विज्ञान ब्यूरो ने इस चक्रवात को गैब्रियल नाम दिया। यह जो है गंभीर श्रेणी थ्री, सीवियर कैटेगरी थ्री के तहत वर्गीकृत है। यह चक्रवात उन्नीस सौ अड़सठ में आए चक्रवात गिसेले के बाद न्यूजीलैंड से टकराने में सबसे घातक चक्रवात रहा है। इस चक्रवात के बाद न्यूजीलैंड में राष्ट्रीय आपात की घोषणा की गई, आपात की घोषणा की गई। न्यूजीलैंड के इतिहास में आपात की तीसरी उद्घोषणा रही। तुर्की और सीरिया में भूकंप, तो 6 फरवरी 2023 को दक्षिण एवं मध्य तुर्की और सीरिया में 7.8 तीव्रता के अति गंभीर भूकंप आए। भूकंप का अधिकेंद्र इपिक सेंटर दक्षिण मध्य तुर्की में गाजियाटेप शहर के पास स्थित था।
इस भयंकर तूफान में, सॉरी, भयंकर भूकंप में दोनों देशों के लगभग सत्तावन हज़ार लोगों की मृत्यु हुई। और 6 फरवरी 2023 को ही भारत सरकार द्वारा दोनों देशों में त्वरित राहत एवं बचाव अभियान के लिए ऑपरेशन दोस्त शुरू किया गया। ध्यान रखिएगा इस ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन दोस्त। भारत ने मलबे से के नीचे फंसे लोगों की पहचान के लिए गरुड़ एरोस्पेस के ड्रोन द्रोणी तथा डॉग स्क्वाड का प्रयोग किया और भारत ने कई सारी रक्षा सामग्री यहाँ पर C seven, C seventeen Globe Master three विमान के सहारे पहुँचाया। ज्ञातव्य है कि वर्ष 2022 में रूस द्वारा यूक्रेन पर आक्रमण के दौरान भारत ने पड़ोसी देशों से संचालित भारतीय नागरिकों को सुरक्षित निकालने के लिए ऑपरेशन गंगा संचालित किया था। जोशीमठ भूधसाव के बारे में तो जनवरी 2023 में इसरो की एक रिपोर्ट में जोशीमठ में 27 दिसंबर 2022 एवं 8 जनवरी 2023 के मध्य में 5.4 सेंटीमीटर भू धसाव का खुलासा किया गया है। जोशीमठ उत्तराखंड के चमोली जिले में एक छोटा सा शहर है। देखिए, यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि जोशीमठ भारत के भूकंपीय जोन फाइव में स्थित है, जो उच्च जोखिम वाले क्षेत्र को दर्शाता है। चक्रवात मैंडस के बारे में बात करते हैं। चक्रवात मैंडस तो 9 दिसंबर 2022 को चक्रवात के भारत के पूर्वी तट पर बंगाल की खाड़ी से उत्पन्न उष्णकटिबंधीय चक्रवात मैंडस टकराया। इस लैंड इसका लैंडफॉल क्षेत्र मामल्लपुरम तमिलनाडु के आसपास रहा है। भारतीय मौसम विभाग द्वारा इस तूफान को बहुत गंभीर चक्रवात की श्रेणी में रखा गया है। इस चक्रवात का नामकरण संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा किया गया। नामकरण किसने किया, ये महत्वपूर्ण होता पूछा जाता है। मैंडस का अरबी भाषा में अर्थ होता है खजाने का पिटारा, टीजर बॉक्स। सितरंग चक्रवात तो 24 अक्टूबर 2022 को चक्रवात सितरंग ने बांग्लादेश के, के दक्षिणी भूभाग में लैंडफॉल किया। इसने बांग्लादेश के अतिरिक्त भारत के पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, असम एवं मेघालय को भी प्रभावित किया। इस चक्रवात का जो सितरंग नाम है ये थाईलैंड के द्वारा दिया गया है। सितरंग एक थाई सरनेम है। स्पंज विरंजन तो देखिए जून 2022 में न्यूजीलैंड की दक्षिणी समुद्र तट पर स्पंज विरंजन की घटना देखी गई। स्पंज विरंजन की यह अब तक की सबसे बड़ी घटना है। इस समुद्री स्पंज घने सरंध्रयुक्त पोरस जलीय जीव हैं। स्पंज जल की बड़ी मात्रा को शुद्ध कर सकते हैं। प्रवाल की तरह स्पंज को भी अधिक तापमान के कारण विरंजन का खतरा होता है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।